दूसरी बात जो मैं सिग्निफिकेंट बताना चाहूँगा, ऋषि सुनक साहब ने इंडियन जबान में tweet किया, Hindi में tweet किया, यह सबसे बड़ी सिग्निफिकेंट बात।
थ्री थाउजेंड वीज़ा दिए हैं इंडियन प्रोफेशंस को प्रोफेशनल्स को जो कि यूके जाएँगे और अपना प्रोफेशनली काम करेंगे।
कि फ्रांस की तरफ से भी एक सिक्योरिटी पॉलिसी आई और उसमें उन्होंने जो है वो एक मरतबा फिर अमेरिका की तरह India को जो है वो बड़ा क्लोज पार्टनर कहा।
जी हम भी रूस से तेल खरीदेंगे जिस रेट पे India तेल खरीद रहा है।
उस सरजमीन से हमें एक तोहफा मिला और हम उसे बेचकर खा गए।
गैर मुल्की खातून सहाफ़ी का tweet और भारतीय सहाफ़ी का वो
भारतीयों के लिए वीज़ा स्कीम का ऐलान, यानी ऋषि सुनक की तरफ से ये ऐलान कर दिया गया है कि India के लिए ख़ास स्कीम के तहत एक जो वीज़ाज हैं वो जारी किए जाएँ।
पाकिस्तान में गुज़िश्ता सात महीने से शदीद ही बेयकीनी की सूरत हाल कायम है, शदीद ही बेयकीनी।
पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट की जानिब बढ़ रहा है, आखिर आईएमएफ से मुज़ाकरात में ताखीर।
दोस्तों आपने ये छोटा सा वीडियो देखा, आप देख सकते हैं किस तरीके से इस वीडियो में बात हो रही है भारत के prime minister modi जी के लिए जो tweet किया गया है ऋषि सुनक के द्वारा, उसके बारे में बात हो रही है। हालांकि वो tweet के बावजूद भी बहुत सारी चीज़ें हुई हैं, उसके बारे में वीडियो में आपको पता चलेगा। मैं मिलता हूँ आपको वीडियो के लास्ट में। Hindi में tweet किया है, ऐसा पहली बार नहीं हो रहा है कि कोई ग्लोबल लीडर या वर्ल्ड लीडर Hindi में tweet कर रहा है, ऐसा कई बार हुआ है। वीडियो के लास्ट में बताता हूँ, पहले वीडियो देखते हैं। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।
इंपॉर्टेंट मीटिंग्स और उसमें एक बड़ी अहम ख़बर जो मेरे सामने आ रही है, वो जो कि जियो ने भी इसको पब्लिश किया और नेशनल और इंटरनेशनल मीडिया इसको पब्लिश करा है, वो ये हुआ है कि ये देखा जा रहा था कि यूके के prime Minister जो हैं newly elected prime minister Rishi Sunak, क्योंकि वो हिंदू नजात भी हैं और वो भारतीय नजात भी हैं और उनका इस हवाले से ताल्लुक़ जो है पहले ही जोड़ा जा रहा था, तो ये देखा जा रहा था कि वो उनकी मुलाकात जब भारत के prime Minister से होगी तो कैसी होगी, इसके ऊपर सबकी नज़र थी। तो सबने देखा कि बड़ी ही एक अच्छी मुलाकात उसको देखा गया और सिर्फ एक अच्छी मीटिंग नहीं हुई बल्कि कुछ नए एग्रीमेंट्स भी हुए हैं। और उसमें जैसा मैंने कहा कि इस वक्त मेरे सामने जियो ओपन है और उस पर जो खबर है वो ये है कि बरतानवी वज़ीर आज़म का भारतीयों के लिए वीज़ा स्कीम का ऐलान, यानी ऋषि सुनक की तरफ से ये ऐलान कर दिया गया है कि India के लिए ख़ास स्कीम के तहत एक जो वीज़ाज़ हैं वो जारी किए जाएंगे। अब उसकी डिटेल्स क्या मैं आपके सामने रखे देती हूँ। उसमें यह है कि इंडियन मीडिया के मुताबिक बरतानिया के वज़ीर आज़म ऋषि सुनक की मुतारिफ़ करदा स्कीम के तहत एक हर साल तीन हज़ार इंडियंस के लिए बरतानिया में मुलाजमत के दरवाज़े खुल गए हैं। और जो हुकूमत है बरतानिया की, वहाँ से कहा गया है कि India वो पहला कंट्री है जिसने इस वीज़ा स्कीम से फ़ायदा उठाया है और इस स्कीम के ज़रिए गुज़िश्ता साल होने वाले यूके और भारत माइग्रेशन और मोबिलिटी पार्टनरशिप की जो एक जिसे कहते हैं कि स्ट्रॉन्ग टाइज हैं उसको मज़ीद उजागर किया और मज़ीद मजबूत किया। यूके के prime Minister हैं उनकी तरफ से, उनके ऑफिस की तरफ से ट्विटर एक मैसेज भी जारी किया गया जिसमें कहा गया कि आज यूके India नौजवान प्रोफेशनल्स स्कीम की तस्दीक हो गई है, यानी ये कि उन्होंने बता दिया कि हाँ ये हो गया है। और ये स्कीम 18 टू 30 इयर्स के दरमियान जो लोग होंगे इस एज के, यानी यूथ, उन नौजवानों के लिए है जिनके पास, जो कि एजुकेटेड हैं, उनके पास डिग्रीज़ मौजूद हैं और इस स्कीम के तहत तीन हज़ार नौजवानों को बरतानिया में दो साल तक क़याम और मुलाजमत की पेशकश की गई है। लेकिन देखिए अब ये वीज़ा स्कीम से फ़ायदा उन्होंने उठाया।
इसके अलावा सिर्फ यही नहीं बल्कि ये है कि जो ट्रेड है उसको बढ़ाने पर भी बातचीत हुई है और इसके ऊपर भी ट्विटर पैगामात जारी किए गए हैं दोनों कंट्रीज़ के पीएम्स की तरफ से और जो उनके ऑफिसर्स हैं उनकी तरफ से कि ट्रेड को कैसे बढ़ाया जाए। और भी कई ऐसे एग्रीमेंट्स हैं जो मैं पढ़ रही थी कि उसके बारे में बातचीत हुई है। तो इससे हम ये देख रहे हैं कि यूके में आने वाली जो नई लीडरशिप है उसके जो ताल्लुकात और दोनों कंट्रीज़ के इस सूरत में India और यूके के मज़ीद स्ट्रॉन्ग हो रहे हैं। अच्छा, अब इसको हम इस तरह भी ले सकते हैं कि देखिए ये जो स्कीम है ना, ये तो काफ़ी कंट्रीज़ में काफ़ी कंट्रीज़ के लिए स्कीम्स होती हैं, लेकिन इसमें एक बात बहुत ज़रूरी है, जैसे कि ये कही गई कि उन नौजवानों के लिए जिनके पास डिग्रीज़ हैं, जो एजुकेटेड हैं। अब जब हम बात करते हैं ना India की और ताल, तालीमी पॉलिसी की, education की, तो हमें ये पता है कि वहाँ पर तालीम जो है उसका मयार कितना आला है, ठीक है। तो इतनी हाई लेवल education जहाँ पर होगी तो वहाँ के नौजवानों और ख़ास तौर पर वहाँ पर जो IT की education है वो सब जानते हैं, ठीक है, उसकी स्पेशलिटी भी सबको पता है कि पूरी दुनिया में वहाँ से नौजवान जो है जाते हैं और काम करते हैं। तो ये जो है डिग्री होल्डर्स, इनको वहाँ पर मिलेंगी मुलाजमतें। अब पाकिस्तान की जब हम बात करते हैं, ठीक है कि ऋषि सुनक से पाकिस्तान का वो ताल्लुक जो है वो नहीं है जो है जैसी टाइज़ उनकी India के साथ है, लेकिन इसके बावजूद यूके से अगर हमारी हम या किसी भी और कंट्री से हम इस तरह की बातचीत करें, पाकिस्तान को देखें, तो यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि वहाँ पे जिन लोगों की खपत होती है, जो डिग्री होल्डर्स नौजवान उन कंट्रीज़ के लिए चाहिए होते हैं, जिनके लिए ऐसी स्कीम्स होती हैं कि जनाब आप तीन साल, पाँच साल, छः साल या फिर उसके बाद आप वहाँ पर इमिग्रेशन भी हासिल कर सकते हैं अगर आप इतने काबिल हैं, तो वो यहाँ पर तो हमारे पास ऐसी तालीम नहीं है कि हमारे नौजवान वहाँ पर इस तरह जाके ऐसी स्कीम से फ़ायदा उठा सकें, क्योंकि हमारी IT की education जैसी है, हमारी साइंस में हम जितने तरक्की याफ्ता हैं वो तो आप जानते ही हैं फिर तो ये एक बड़ा हर्डल रहता है। तो हमें मेरा ख्याल है कि इसके ऊपर तवज्जो देनी चाहिए। तो हम बात कर रहे हैं, हम तवज्जो देनी होती तो अब तक हमारी दी जा चुकी होती। हमने अभी देखा कि दुनिया में जब सर्वे आया कि कौन सी जो यूनिवर्सिटीज़ हैं पूरी दुनिया में, तो हमारी यूनिवर्सिटीज़ कहाँ पर थी। तो ये ये एक मैं समझती हूँ कि बड़ी हर्डल है कि ऐसी स्कीम्स जब निकलती हैं कंट्रीज़ की तो उससे हम फ़ायदा नहीं उठा पाते। वो इसलिए नहीं उठा पाते क्योंकि हमारे वो तालीमी इस्तेदाद नहीं होती, वो डिग्रीज़ हमारे पास वो यहाँ से बड़ी तादाद, बहुत ज़्यादा लोग पाकिस्तानी जाते हैं दूसरे मुल्कों में मुलाजमत करने के लिए, जॉब्स, लेकिन वहाँ की ज़्यादा जो जॉब्स हैं वो मज़दूर टाइप जॉब्स हैं, यानी कि वो कहीं पे कंस्ट्रक्शन हो रही है तो वहाँ पे चले जाते हैं। जिस तरह के जो अरब कंट्रीज़ में जो ज़्यादा जाते हैं यहाँ से लोग जॉब करने के लिए, उनकी बड़ी तादाद इसलिए वहाँ पर है और वो बहुत ही एक ऐसे माहौल में ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं कि जो हैंड टू माउथ और बड़े मुश्किल हालात।
खत्म। आपने देखा किस तरीके से इस वीडियो में बात हो रही है भारतीय prime Minister और ऋषि सुनक England के prime Minister की जो मुलाकात हुई है उसके बारे में और उससे क्या-क्या फ़ायदा होने वाले हैं भारत को। आपको पता है कि ऋषि सुनक ने जैसे ही prime Minister modi जी से मुलाकात की उसके कुछ ही देर बाद हिंदी में एक tweet किया।
और हिंदी का ट्वीट मैंने स्क्रीनशॉट स्टार्टिंग में लगाया हुआ था, आप देख सकते हैं। तो उस ट्वीट की चर्चा पाकिस्तान में हो रही है और मैं मुझे लग रहा है कि पाकिस्तानी शायद वर्ल्ड के ग्लोबल लीडर्स को फॉलो नहीं करते, ऐसा पहली बार नहीं हो रहा है। इससे पहले कई बार ऑस्ट्रेलियन पीएम या जापानीज़ पीएम या फिर आप देखें प्रेसिडेंट मैक्रॉन फ्रांस के, और बहुत सारे ग्लोबल लीडर ऐसा कर चुके हैं, कई बार हिंदी में ट्वीट किए हैं। अरब कंट्रीज़ के तो आप देखेंगे वो करते ही रहते हैं, अरब कंट्रीज़ के जो है वो हिंदी में दिवाली की बधाइयाँ देते हैं, ऐसे ही कई लोग करते हैं, स्वतंत्रता दिवस की बधाई देते हैं। तो ये कोई बहुत नई बात नहीं है मेरे हिसाब से। बट प्रॉब्लम क्या है कि ऋषि सुनक है हिंदू और मोदी जी भी हैं हिंदू, तो पाकिस्तानी थोड़ा अजीब सा रिएक्ट कर रहे हैं। इनको ऐसा लगता है कि ऋषि सुनक हिंदू हैं तो इंडिया को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। अगर मैं लॉजिकली सोचूं तो इसका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। आखिर ऋषि सुनक क्या ऐसा सोचेंगे कि यार हम पर इन अंग्रेज़ों ने 200 साल राज किया, अब हम इनसे बदला लेंगे, मैं यहाँ का पीएम बन गया हूँ, पूरा माल यहाँ से भेज दूंगा भारत, ऐसा कुछ तो होने वाला है नहीं। ऋषि सुनक का प्राइमरी गोल क्या है? England को आगे बढ़ाना। मोदी जी का गोल भी यही है। दोनों एक दूसरे से किस तरीके से फ़ायदा उठा सकते हैं, किस तरीके से कंट्रीब्यूट कर सकते हैं कि दोनों को फ़ायदा हो, इस तरीके की चीज़ें होने वाली हैं। वही डील, वही समझौते और यही सब चीज़ें होने वाली हैं। इसके आगे कुछ भी होने वाला नहीं है, ये बात तो क्लियर है। तो इतना फालतू का सोचने का कोई मतलब नहीं है। हालांकि पाकिस्तानी तो ये भी क्लेम कर चुके हैं कि ऋषि सुनक पाकिस्तानी मूल के हैं, उनके जो पूर्वज थे उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले गुजरांवाला से पहले गुजरांवाला से निकल कर अफ्रीका गए, अफ्रीका से England में गए। उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले पाकिस्तान नाम की कोई कंट्री थी जहाँ से उनके पूर्वज निकल के गए थे गुजरांवाला शहर से। आप समझ रहे हो मैं।